प्रियाग राज के कुम्भ में पहले ही दिन लगी भीशण आग किसी के हताहत होनी कोई सूचना नहीं लेकिन ये आग कहा जाता है कि सलेंडर जो गया सलेंडर होता है उसके लीकेज होने के करण एक अखाड़े में लग गई और इस अखाड़े की वज़ा से आसपास में सटे हुए दो तीन खाड़ों तक यह आग पहुंची किसी के हताहत होनी कोई सूचना नहीं मिली लेकिन सवाल यह है कि लीकेज गैस में आग लगी तो इतनी भीशण आग विक्राल रूप कैसे धरान कर ली प्रशासन और दमकल कर्मी उस समय कहां थे जब आग शुरू हुई थी यह आग थोड़े ही दूर तक फैली हुई थी यह एक प्रशन चिन है तो इस पे गवर करना चाहिए चुकि यह पहला साही यह पहला सनान था अभी पूरे सनान पड़े हुए हैं प्रशासन को इस पे सकती वरतनी चाहिए ऐसे गैस सिलेंडर पे रोक लगनी चाहिए कि मेले शेत्र में वो गैस लेंडर यहां पर डिलीवर नहों हो सके और ऐसे बाबाओं के उपर विध्यान दिना चाहिए प्रशाशन को जो अपने पंडाल में पूरा सानों सौकत सर रहते हैं ऐसे गैस सिलेंडर ऐसे दुरगटना होने को अम्मान सित करते रहते हैं प्रयाग खश्तर में